हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको latest competitive exam public job update बताऊँगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये गाइडलाइंस है, पहले इसको पढ़ते हैं, उसके बाद समझते हैं कि क्या बिहार में प्रतियोगिता परीक्षाओं के रिजल्ट और परीक्षा और विज्ञापन पर क्या असर पड़ सकता है। तो दिनांक तीन चार को आपदा प्रबंधन समूह सीएमजी की बैठक में कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के प्रसार की समीक्षा के क्रम में बिहार राज्य में कोविड संक्रमण के मामलों में अप्रत्याशित वृद्धि को देखते हुए नियंत्रण हेतु विशेष अभियान चलाकर अनुपालन कराए जाने का निर्णय लिया गया है। उपयुक्त संबंध में निम्न आदेश पारित किए जाएंगे। सभी जिला पदाधिकारी एवं जिला पुलिस अधीक्षक अपने अपने क्षेत्र में गृह मंत्रालय भारत सरकार के कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को नियंत्रित करने हेतु जारी अद्यतन दिशा निर्देश तथा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा कार्यस्थलों, धार्मिक शॉपिंग मॉल, होटल एवं रेस्टोरेंट आदि के संबंध में निर्गत अद्यतन मानक संचालन प्रक्रिया का अक्षरशः एवं कड़ाई से अनुपालन करेंगे। भीड़ भाड़ वाले स्थलों यथा फूड कोर्ट, जलपान गृह, सब्जी मंडी, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन, रेहड़ी आदि व्यक्तियों के जमावड़े को नियंत्रित करने अधिक से अधिक पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। उसके बाद क्या है, दिनांक पाँच चार से खुलने वाले स्कूल, कॉलेज एवं कोचिंग क्लासेज अब दिनांक ग्यारह चार तक बंद रहेंगे। पूर्व निर्धारित परीक्षाएं स्कूल कॉलेज प्रबंधन आवश्यकता अनुसार कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए कर सकेंगे। तो ये मेल है जो आप लोगों के लिए है, ये यही है। हालांकि सभी पॉइंट्स है, क्योंकि कोरोना ये सभी के लिए है, ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रतियोगिता परीक्षा के लिए नहीं है, सभी के लिए है। तो इसमें मेन पॉइंट्स है कि आपको जो पाँच चार से ग्यारह चार है, ये जो भी कोचिंग क्लास चाहे कॉलेज हो, सारे के सारे हैं जो कि बंद कर दिए, सीधे बंद कर दिए गए हैं, खुलने का कोई सवाल ही नहीं है। अब आप कह सकते हैं ये तो पूर्व से पाँच चार से खुले हुए, क्या पहले से स्कूल जो खुले हुए थे वो खुले खुले रह गए? तो नहीं, ये सारे हैं जो कि अब बंद रह गए। पूर्व निर्धारित कर परीक्षाएं स्कूल कॉलेज प्रबंधन आवश्यकता अनुसार कोविड प्रोटोकॉल, मतलब अगर कोई परीक्षा आपके स्कूल में है वो या कॉलेज में हो तो कोविड प्रोटोकॉल को करते हुए कर सकते हैं। और ऐसा पहले भी हुआ है कि स्कूल कॉलेज में भले नहीं खुली हो लेकिन परीक्षा, तो आपको घबराने की टेंशन नहीं है कि परीक्षाएं हैं जो कि नहीं होगी, परीक्षाएं आपकी होगी, बच्चों के लिए या जो भी पढ़ने वाले छात्र उनके लिए बंद किया गया है। तो आपके परीक्षा पर फिलहाल अभी कोई असर नहीं पड़ा है। और आगे क्या होगा, क्योंकि स्थिति है जो कि दिल ब दिल है जो कि भयावह होती है। और भी इस पर चर्चा करेगा, और भी है जो आप लोगों के लिए ज़रूरी हो सकती है। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के आयोजनों पर रोक, सरकारी एवं निजी पर रोक दिनांक पाँच चार अप्रैल से अप्रैल तक बंद रहेगी ये, और फिक्स किया गया है। रोक विवाह है जो कि श्राद्ध, पारिवारिक कार्यक्रमों पर लागू नहीं होगा।
मतलब सरकारी एवं निजी कार्यक्रम पर है जो कि आयोजन पर रोक लग गया है, कोई भी आयोजन अब नहीं होगा। और श्राद्ध एवं विवाह के लिए अधिकतम पचास क्रमशः पचास एवं दो सौ पचास व्यक्तियों की अधिकतम सीमा रहेगी, मतलब फिक्स किया गया, इससे ज़्यादा नहीं रहेगा। सरकारी कार्यालय में सामान्य आगंतुकों के प्रवेश पर रोक लगी रहेगी, तो मतलब रोक लगी, रोक रहेगी, मतलब साफ है कि अगर आप किसी कार्यालय में जाना चाहते हैं और आप आवेदन देना चाहते हैं या वहाँ जाकर अब तो आप हो सकता है आपको परेशानी हो सकती है, इसलिए आप संभवतः ऑनलाइन ही करें, ईमेल कर दें, वो चीज़ है। तो कोशिश करें कि बचने का प्रयास, क्योंकि यहाँ पर ये भी बहुत बड़ा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि छात्र जाते हैं अपने आवेदन को लेकर, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। और मेरा मकसद ये नहीं कि आप लोगों को डराए, लेकिन ये गाइडलाइंस है उसके अनुसार ही कार्य करना है। कार्यालय प्रधान अपने स्वयं विवेक से अपने कार्यालय का समय एवं कार्यालय में उपस्थिति निर्धारित करने के लिए सक्षम रहेंगे। यह व्यवस्था तीस अप्रैल तक रहेगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में अधिकतम है जो कि पचास प्रतिशत से क्षमता किसी भी परिस्थिति में नहीं रहने दिया जाएगा। यह व्यवस्था पाँच से पंद्रह अप्रैल तक लागू रहेगी। परिवहन विभाग जिला प्रशासन इसके लिए कदम उठाए गए। सार्वजनिक स्थलों पर जिला प्रशासन सुनिश्चित करेगा कि कोविड सुरक्षात्मक उपाय अथवा मास्क का उपयोग, सामाजिक दूरी इत्यादि सुनिश्चित रहे। तो कोरोना ठीक है बीच में जो है काफ़ी है जो कि कम गया था, आप भी समझ रहे थे, लग रहा था कि ऐसा संभव नहीं है कि चलो कोरोना का समय खत्म हो गया। और बिहार में खासकर आप देखते हुए पाँच प्रतिशत लोग भी मास्क नहीं लगाते हैं और ये सोचते हैं कि अब कोरोना वोरोना कुछ नहीं है। और लेकिन जिस तरह से आपको समझना पड़ेगा और जिस तरह से अखबारों से लेकर आप भी पढ़ते होंगे, जिस तरह से दूसरी लहर है वो पहली लहर से भी तेज़ होने वाली है। बहुत लोग इस पर है जो कि सोचते हैं नहीं ये कुछ नहीं है, ये ये सिर्फ है जो कि, लेकिन आप अगर सावधानी बरतेंगे तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा ही होगा, नहीं तो आपको है जो कि नुकसान हो सकता है। तो चर्चा करते हैं कि ये क्या बहुत सारे जो मैसेजेज आ रहे हैं कि क्या फिजिकल की दरोगा फिजिकल की अभी चल रही है या महिलाओं के लिए चलेगी तो क्या वो कैंसिल हो जाएगी, तो बिल्कुल नहीं होगी और इससे कोई प्रभावित नहीं होगी, क्योंकि इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ कोई भी परीक्षाएँ हो चाहे जहाँ भी हो, चाहे गर्दनी बाग हो ग्राउंड में हो, वो आपको कर सकते हैं, इसमें ये बंद नहीं किया गया। इसलिए आप लोग हैं जो कि बिल्कुल निश्चिंत होकर है क्या ग्यारह अप्रैल को प्रोजेक्ट मैनेजर की परीक्षा होगी, तो इस पर भी है कि आपको संशय नहीं करना, क्योंकि ये इसमें खुला रहेगा। तो आपकी जितनी भी परीक्षाएँ हैं ये होगी, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या रिजर्वेशन करूँ या छुट्टी लूँ नहीं लूँ, आप पूरी तरह है जो कि परीक्षा आपकी होगी, इसमें कोई संशय नहीं है। सरकार की तरफ से इसकी छूट है और आपकी परीक्षा भी होगी। और आपने देखा होगा कि पहले भी है जो कि स्कूल नहीं खुलने के बावजूद भी परीक्षाएँ हुई है और होगी भी, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। और जहाँ तक बात है कि अब क्या ये तो परीक्षाओं का हो गया कि परीक्षाएँ आपकी सारी होगी, रिजल्ट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो अभी फ़िलहाल कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि अभी जब तक, हाँ कब असर पड़ेगा, जब सरकारी कार्यालयों में फिफ्टी प्रतिशत है जो कि तब आपके रिजल्ट में फिर देरी शुरू हो जाएगी, क्योंकि जैसे ही फिफ्टी परसेंट होगी तो आधे लोग काम करेंगे तो आपके रिजल्ट में और भी काफ़ी देरी होगी, विज्ञापन में भी फिर देरी, क्योंकि सारा ध्यान है जो कि रिजल्ट पर जाएगा, उसके बाद विज्ञापन पर असर पड़ सकता है। तो यही है कि आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अभी फ़िलहाल उसी स्थिति नहीं आई है, लेकिन आप लोग सावधानी बरतें। और जिस तरह से आप हालात देख रहे होंगे कि मास्क तो बिल्कुल लोग नहीं पहनते, मेरा भी अनुरोध है कि हम लोगों ने भले ही सरकारी कर्मी हो लेकिन सभी दिन है जो कि मास्क लगा, कभी भी ऐसा कोई दिन नहीं है कि जब से कोरोना आया है कि हम लोगों ने मास्क है जो कि एक भी दिन नहीं लगाया हो। तो आप लोग भी है जो कि कम से कम लगाए। और कोरोना क्योंकि दूसरे फेज लहर आने वाली है और ऐसा नहीं है कि ग्यारह अप्रैल को है जो कि बंद हो जाएगी और ग्यारह अप्रैल को सारी स्कूलें खुल जाएगी, सारी चीज़ खत्म हो जाएगी। ये एक प्रक्रिया होती है और ये बढ़ने वाली है, घटने वाली नहीं है। तो इसीलिए है जो कि आप लोग सावधान रहे, सतर्क रहे। और जैसा कि मैंने कोई अगले जो कोरोना हुआ था मैं लोगों को मनोबल बढ़ाने का कार्य करता रहा और इस बार भी करूँगा, क्योंकि जब अच्छे समय आते तो बहुत सारे लोग बधाई देते, लेकिन बुरे समय में बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं। मेरे मेरा प्रयास रहेगा कि आप लोग अगर कुछ ऐसी स्थिति आती भी है तो मैं आप लोगों को हमेशा मनोबल बढ़ाता रहूँगा। और दूसरी खबर है, खबरें तो बहुत ज़्यादा नहीं है कोरोना से, क्योंकि बहुत सारे लोग भयभीत थे, इसीलिए मैंने इसी पर ज़्यादा फोकस किया। और भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है, आप सावधान रहने की भले ही ज़रूरत है, क्योंकि आप लोगों ने एक फेज है जो कि देख चुके हैं और उसकी है जो कि उसको देखना और ये मन में निकाल देना कि कोरोना कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। आप सावधानी बरतेंगे तो भले ही कुछ नहीं है, लेकिन आप नहीं सावधानी बरते तो बहुत डेंजरस स्थिति भी हो सकती है। और एक जो है न्यूज़ है, अच्छी न्यूज़ है, सी डी पी ओ के एक पद के लिए बत्तीस सौ बहत्तर परीक्षार्थी। तो बिहार के युवाओं में सरकारी प्राप्त नौकरी प्राप्त करने का क्रेज बरकरार है। बिहार युवा सरकारी नौकरी के लिए ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, इसका अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि सी डी पी ओ के पचपन पद के लिए एक लाख अस्सी हज़ार आवेदन आए हैं। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से आवेदन मांगा गया था। आवेदन पर करने की प्रक्रिया एक अप्रैल को समाप्त हो गई। देखा जाए तो एक पद के लिए बत्तीस सौ बहत्तर परीक्षार्थियों के बीच प्रतिस्पर्धा होगी। प्रारंभिक परीक्षा में सफलता प्राप्त करने वाले सीट से दस गुना छात्रों को मुख्य परीक्षा में जो कि शामिल किया जाएगा। इसी तरह प्रोजेक्ट है जो कि मैनेजर के पचास पदों के लिए उनतीस हज़ार से अधिक आवेदन आए, मतलब एक पद के लिए पाँच सौ अस्सी परीक्षार्थियों के लिए प्रतिस्पर्धा होनी है। अधिक आवेदन के एक बड़ा कारण है बेरोजगारी भी है। राज्य में छोटे से छोटे पदों के लिए आवेदन हजारों, यहाँ तक कि लाखों में आते हैं। यही हाल देश स्तर की प्रतियोगिता परीक्षा का रेलवे एल टी पी सी चौंतीस हज़ार सीटों सवा करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन दिए थे। इस परीक्षा में एक पद के लिए सैंतीस सौ छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा हुई। यही हाल अन्य परीक्षाओं का भी है। तो मतलब परीक्षा, क्योंकि आप भी जानते हैं कि कट ऑफ पर भी इसका बहुत भारी असर पड़ता है। तो और जहाँ तक विज्ञापनों की चर्चा है तो बहुत सारे सी जी एल थ्री पर क्या असर पड़ेगा। अगर ऑफिस बंद नहीं होगी तो आपको अप्रैल लास्ट या मई के प्रथम पखवाड़ा भी आ सकती है। और और भी अभी क्या फिर पटना हाई कोर्ट असिस्टेंट की हो गई या आईटीआई की जो इंस्ट्रक्टर की बहाली हो गई या और भी अन्य वैकेंसी क्या उस पर असर पड़ेगा? तो हाँ, निश्चित रूप से ऐसा कोई ये नहीं है कि तुरंत निकाल, लेकिन कोरोना के अगर गाइडलाइंस फिर दोबारा आती है और आधे फिफ्टी परसेंट सरकारी कार्यालयों में उपस्थिति सरकारी कर्मियों के लिए रहेगी तो आपको परेशानी हो सकती है। तो आपको क्या क्या लास्टली सावधानी बरतना, पहला तो है कि आपको परीक्षाएं बल में निकाल देना, परीक्षाएं आपकी सारी होगी, अभी इस गाइडलाइन से कोई असर नहीं होगा उस पर, आपकी सारी परीक्षाएं पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों के अनुसार ही होगी। दूसरी है कि आप लोग सरकारी ऑफिस जाना चाहते हैं तो वहाँ पर सीधे गाइडलाइंस लिख लिख के आपको रोक रहेगी, आपको अंदर जाने नहीं दिया जाएगा। तो इसका भी आप लोग सावधानी ज़रूर बरतें। तो इसी के साथ धन्यवाद।